प्रोफेसर शुहम त्यारी जहां पर प्रोवाइड होता हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं उसके स्लेबर्स पेपर पैटन और मोस्ट इंपॉर्टन कॉस्टिंस की वीडियो बात करेंगे हमारे यफवाई बीकॉम ग्लास आप लोग अगर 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 अवरेस आप लगा है हर एक यूनिट में मिनिममम काउंट कर रहा हूं भई बीस क्लास में जिया हूं मतलब लेक्षर नंबर 20 मिनिमम मैक्सिमम 25 यूनिट की बात करो नहीं तो बात कुछ बच्चे बोलेंगे सर्मेजर ऑफ सेंटर टेंची ताइधिक्ट बात करते हैं तो आप जब दोनों को मिक्स करोगे तो आप देखोगे नंबर ओफ लेक्चेस आपको कितने देखने मिलेंगे प्लेस्ट आप जाना देखना इसली मिल जाएगा लेक्षर 13 पे शिफ्ट होते हैं यूल इम्पोर्डन टॉपिक ए क्वेशन बनने की चांसिस आ आपने मिनिमाक्स का कॉंचेप्ट किया है मिनिमाक्स कॉंचेप्ट अगर आपने किया तो देखो टॉपिक आपके लिए बहुत सिंपल बहुत प्यारा वैसे भी अगर बोला जाए यूल का कॉंचेप्ट क्या चलता है तो मैं अगर बोलता है कोई भी बच्छा वैसे पढ़ाया हो गया रिगूलर अगर मेरी साथ स्रीज प्रैक्टिस करते हुए आयों तो तो दो शीच की बारे में बात करूंगा दो शीच पहला अगर आपने मिनिमाक्स पढ़ा है कि इसका एक इन सब्सक्रामठ है क्या कॉंसेप्ट है अगर आपने मिनिमस का कॉंसेप्ट पढ़े तो बच्छों को अच्छे से पता होगा कि में में माइक्स का कॉंसेप्ट बोलताxic है कि हमारा लेग्रेट KvordanT से रिग्रेट टेबल बनता है और रिग्रेट टेबल कैसे बनता है वह भी बच्चों को पता होना चाहिए अगर पता है तो दिखो यह टॉपिक बहुत आसान है लेकिन मिनिमक्स के साथ में कुछ रूल लेके आ जाता है अगर बात करोंगा तो फैकि से होता है वह मैक्सिमों बेस्च defa होता है किस पे पोथा गाल में मिनिमम्म के पे चलता है किसके बूल चलेगा कि मिनिमम के बेस पे चलेगा यह इंपोर्ट ऑर अगर ज recommend बैसे को निन नहीं देखा इसर क्लास तो हमें कैसे यह राए आए गायेगा सार लेक्छिर लेक्टर लेक्ष्यर लेक्टा लेक्षार में तर मुझे लग रहा है वैसे भी समझ आना चाहिए यह व्याज़िवा प्रकुस्चिन बोल रहे इसलिए मैंने इसको पहला ही संपिक कर लिया है कि मिनिमाइज वाला क्योंकि फूरे आप संप उठा के आप इग्जम्पल्स देखोगे आपके बूक में एक एक्जम्पल और अगर यह एक्जम्पल एंड अधर इग्जम्पल का डिफरेंस नहीं समझा और यह एक्जम्पल द तो में लिखके देता हो कि 90% बच्चे ना गलत कर देंगे यह टॉपिक क्योंकि देखो इधर मैंने क्या बता कि जितने एक्जम्पल्स आपके टेक्सुंग में दिये हैं चाहे एक्जम्पल की बात कर रहो ह। यह आपको प्रैक्टिस करवा के दिये गए हैं उसमें सिर्फ आपके चलता है और बाके सब में कॉंचेट सेम चलते हैं दिया गया कंडिशनल कॉस्टेबल कैसा कॉंचेप्ट होगा बई अधर सम्में क्यों अलग होने वाला है तो देखो आज की एक क्लास आप कर लोगे इसमें क्या रहेगा और रिमिनिंग जो तीन क्लास होने वाली उ आपके तीन है एवन एटू एथरी एन इस्टेट अफ निचर आपके तीन है यस वन एस्टू एस्टू एस्ट्री चले स्कॉस्टेबल अपने देख लिए अप समको स्टाट कैसे करना जरा वह देखते हैं ताहरा ने अगने टापिक बहुत सिंपल है अगर मैं टॉपिक ही स्क्राइ अदेख और दिव चैसे करने मिने मैं मैं बहुत सिंपल अब करना पड़ेगा रिग्रेट एबल एग्रेट बुब बीव सट ओवर्ड लिखो भई क्तियुक्स लिन इन ह्ष्का फॉसेबल हिंए तो मस्ट बीब्रृप्रिपेर रिगरेटेबल रिगरेटेबल बनाना पड़े गा और रिग्रेटेबल का ऐडिखे किया जलने वाला है मिदिने वृद कhouse से बनाओगे उसके बारे में जड़ा बात करते हैं ध्यान रखना काफी इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट टॉपिक निगल गया रहे है फॉर एस वन जैको इधर है फॉर एस्टू कितने स्टेट अफ नेचर है अब दियान रखना मिनिममम वर्ड लिखने का अब यहीं इंपोर्टेंट है मैं समझा रहो आपको पहले लिखो मिनिममम पे ओओ अ मिनिममम पे ओफ मिनिममम पे ओफ आप यहीं बोलोगे ज्यान रखना बहुत इंपोर्टेंट चीज है बहुत इंपोर्टेंट चीज है जहां बच्छे कन्फ्यूजन में चलते हैं फॉर एस्ट्री जितने भी स्टेट अफ नेचर है आपको यहां पे लिख देना है क्वेशन जरह साइड करता हूं यहां पे और क्योंकि आपके इस्ट्री का कॉंसिप नहीं दिख रहे है ना चलो बात करेंगे मिनिमवम पयो मिनिमम म्यूंकि लिया गया मैकसिमम क्योंकि आगे अनवाले सम में मैकसिमम हमें सह लिया जाएगा बड यहां पर यही है कि mod elétree मिनिम की बात बढ़ना अफूल को यहां में सबस्क्राइबoire स करता है को यहां मिनिम appeal नहीं और आ इस और आपको बात करते हैं रिग्रेट वैलू पहले रिग्रेट टेबल आपको बनाना पड़ेगा चले शिप्ट होते जरा उपर क्योंकि हमें चाहिए यह टेबल सिर्फ टेबल आपको दिख रहा है और यह वैलू चाहिए बस बाकी काम अपना यहीं से हो जाएगा पहला काम आई हो फर एक बच्चे को समझा कैसे सेलेक्शन लिया मिनिममम सर हर सम्में यूल को मिनिमम ही लेन क्या फाइंड देख वैल्यू यूल क्या फाइंड आउट करना है आपको रिग्रेट वैल्यू कैसे फाइंड होगा देखो इदर कितने अच्छे दरहेगे से होने वाल है फॉर यह स्वन फॉर ऐस्टू एस्टू पॉर एस्टू एस्ट्री जान देना बहुत सिंबल टॉपी के बड़ पर ध्यान दोगे तो समझ में आएगा एस्टू में आपने मिनिमम क्या निकाला सर्फ 45 तो सब को 45 से माइनस कर दो सबको बुले तो किसको स्टेट ओफ निचर वन को वन वाले को वन से मानेस टू आले को टू से मानेस त्री वाल दो सेकेंड वन टून्टी माइनस शोटा नंबर आपका यह सुन में क्या था आपका 45 थर्ड 45 माइनस 45 आई हो फर एक बच्चे को समझा कितना आएगा चलो माइनस करके इधर लिग देता हो 80 माइनस 45 किया तो कितना आएगा 35 चलो यहां पर कितना दिखेगा 120 माइनस 45 कर दो 75 क्लियर लास्ट 45 माइनस 45 किया तो जीरो किसी बच्चियों को मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम कोई कन्फीजन इसमें होनी चाहिए क्या किया नेक्स्ट देखो नहीं समझा एस टू का कैसे फाइंड आउट करूंगे देखो यहां पर वैल्यू दिए जो आपने मिनि इसमें निकाल है उससे माइनस कर दो तो नंबर की अगर बात करूंगा क्या दिया गया देखो इदर पर आप 110 कलर चेंज करता हो जिससे थोड़ी सी क्लियर्टी और बड़े चल्ड़ 110 कितना नंबर की इतना यहां पर लिखेंग एक क्लियर सेगें न कितना दिखाए आपको 150 मानट कर दो 80 लास्ट आपको दिखाए 80 मानट कर दो 80 क्लियर है कि नहीं चल्ड़ 1 10-80 कर दो आप कितना आ रहे 30 150-80 गर दो आपको मिलेगा 70 80-80 गर दो कितना मिलेगा 0 किसी बच्चे को I think कोई problem कोई confusion नहीं हो नहीं चीए और इसको और बेटर समझने के लिए के लिए हम लोग क्या करते हैं इसको थोड़ा सा बॉक्स में रिप्रिजेंट कर लेते हैं तो और बेस्ट हो जाएगा हाइलाइट होता रहेगा आपके लिए के लिए एक्जाम में ऐसा कंपल्सरी नहीं है का आपको बनाना ही है पर मैं यहां पर इसले बना रोग तो थोड़ा सा हाइलाइट होता रहे छेले पर इसले काम कर लेते हैं नंबर आपको दिखी रहे हैं पहले नंबर लिख दो 250 300 250 300 लास्ट आपका कितना दिया है 320 माइनस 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 तीनों में सबसे चोटा नंबर ओलड़ी देखके यहीं दिख रहे आदरवाई यहां देख लो 250 250 तो आप यहां पर लिख दो 250 250 एंड 250 क्लियर है कि नहीं है चलिए माइनस करने के बार लिख देते हैं या या आपको 0 कॉमा लगा देना यहां पर शुर जरा इसको मैं उपर ले लेता हूं क्योंकि मैं में काम तो करे दिया हूं ना चलिए 300-250 कर दो कितना आजाएगा आपका 300-250 50-50 320-250 कर दिया 70 इसको भी जड़ा बॉक्स में हाइलाइट कर दो 0 50 70 किसी बच्चे को अगर मैं भूशो कोई डाउट कोई गन्फीजन अब देखो ने जो आपने यह पंसिप्ट किया है यही आपका स्टेट ओफ रिग्रेट टेबल हो जाएगा कैसे जड़ा देखो क्वेश्चन को भी रखता हो तो थोड़ा असान हो जाएगा आपके लिए भी और मेरे लिए भी हाई हो फारिक बच्चे को वैल्यू दिख रही है अब मैं रिग्रेट टेबल यहाँ पर लिख लेता हूँ एक्जाम में देखना आप नीचे लिख लेऊ एक्जाम में आप लोग इसके जस्ट नीचे लिखना वह तो मैं इसलिए यहाँ लिख रहा हूँ ताकि आपको यह टेबल का कॉंसेप्ट और अच्छे तरीके से समझ जाए जैसा टेबल दिख रहा है ना यह आपको वैसे टेबल बना दो आप वह एक होगे यह स्वन फॉर एस्टू एन एस्ट्री अब बीच में आप एक और क्लियर है क्यों एक लिखा गया पहले बैसे लिख दू यहाँ यहाँ पे लेकिन दियात की इंपोर्टन प्हले रिख देना कि यह आपका और यह जो कॉंसेप्ट अभी तक आपने किया और रिग्रेट टेबल के लिए ही किया यहां पर आपका state of nature दिख रहा है, state of nature, यहां पर आपका s1, s2, s3 and यहां पर आपका course of action, कितना, a1, a2, a3, अगर मैं पूछो किसी बच्चे को देखो ना, value देख के आप copy ही तो करनी है, क्या करना देखो इदर, s1 आपने find out किया, कितना 35, 75 या तो आपको लिखना है, यहां पर 35, 75 and 0, तो आप लिख दो इदर 0, clear है कि नहीं है, यहां पर आपका s2, 30, त्यान रखना, s2, 30, और कितना 70, 0, 70, 0, last आपको 0, 50, 70, 0, 50, 70, अगर मैं पूछो किसी बच्चे को, रिग्रेट टेबल, find out करने में कोई दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम नहीं होनी ची, especially जुन्होंने मीनिमैक्स का concept पढ़के आए, जो बच्चे, complete concept मीनिमैक्स का ही किया गया, रिग्रेट टेबल को find out कर करने के लिए, clear एक नहीं, I hope और एक बच्चे को समझाओ का, फिर भी देखो doubt, confusion अगर किसी बच्चे को जरूर नहीं से comment बैट करो, या फिर पहले मीनिमैक्स का concept आप clear कर गया हो, table clear, table में ध्यान रखना, एक चीज और add कर लो, ताकि clarity और मिल जाए, और यहीं से हमारा काम भी हो जाए, कि लाइन ड्रॉ कर लीजी आप, चलो, लाइन की ड्रॉ करा है, question की requirement नहीं, question को side करेंगे, इसलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, probability, जो probability दिया गया था, वो भी copy कर लेता हूँ, कितना कितना दिया गया था, first का 0.35, second का 0.45, next का 0.2, अब question की requirement नहीं है, question को आप एकदम side कर सकते हो, और हमें सिर्फ यह चाहिए, table, क्या चाहिए, यह सिर्फ table जो आपने regret table बनाया, वो चाहिए, कैसा concept क्लियर करना, देखो इदर बहुत simple, अब बात करने वाले हैं, for A1, अब A1 का use होगा, क्योंकि हमें select करना best course of action, A1 का selection होने वाला है, कैसे हो का, देखो इदर कितना symbol सा topic है, A1 आप लोग को दिख रहे है, कितना कितना लिख दो इदर, पहला है 35, मैंने बोला multiply कर तो, किस से multiply से, A1 बी वाला concept, 35, multiply उसकी probability जो दिया रहेगा, कितना दिया है, 0.35 दिया है, plus करूंगा second, A1 क्या है, मे 0.45 से गिया, मैं बोल रहो, plus कर लो, next आपका 0, multiply 0.2, 0, multiply 0.2, चलिए, कैल से उठाते हैं, कैल सी, और जो बच्ची मेरे साथ practice करते हैं, जरूर कैल सी अपने साथ रखे, क्लियर है, चलू, कितना है 35, मैंने लिखा 35, multiply कर लो, 0.35, कितना आ रहा है, 12.25, आई हो, फर एक बच्चे का यही आया होगा, कैंसल करते है, 30, multiply, 30, multiply, 0.45, कितना आ रहा है, 13.5, अब क्योंकि कैल सी का ही काम है, 0, multiply करोगे, तो 0 ही आएगा, चलिए, 13.5 में प्लस की है, 12.25, 12.25, तो यहाँ, एंसर है 25, 25.75, यह आपका एंसर है, किसका, A1 का, इसको मैंने क्या क्या, highlight कर लिया, अगर पूछा जा किसी बच्चे को इसमें कोई doubt, कैसे find out किया, और अगर doubt लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अभी तो हमें A2 भी तो करना है, भई, A1 जैसे आपने किया यह न, जैसे आपने यह A1 किया है, वैसे ही अभी आपको A2 भी करना है, अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर मैं A3 लिख देता हूँ, for A3 भी करना है, concept clear हो जाएगा, अगर वन टाइम में नहीं समझा, कोई दिक्कत नहीं, A2 कर लो, A3 कर लो, A2 कितना है, 75, multiply कर दो, easy, देखो न, symbol सा उसके नीचे probability दिया है, न, भई, आप multiply करो, प्लस कर दो, second value लिखो वहाँ से, 70, multiply, उसकी probability आपको कितना दिख रही है, 0.45, प्लस कर लो, next, आप 50, multiply 0.2, कोई दिक्कत, कोई confusion किसी बच्चियों को नहीं होना चीए, भई, प्लस माइनस का game है, करेंगे, लेकिन पहले यह concept भी मैं कॉपी कर लो, 0, multiply, 3.5, sorry, 0, multiply, 0.35, प्लस करो, 0, multiply, 0.5, plus multiply, 70, multiply, 0.2, clear है, देखो, I hope, मुझे लगता है, हर बच्चों को clarity होगी, अब काम है, केल्सी का, 75, multiply, 75, multiply, 0.35, कितना रहे है, 26.25, I hope, फर एक बच्ची के केल्सी पर यही आ रहा होगा, प्लस कर दो, 70, multiply, 70, multiply, 0.45, multiply, 0.45, 0.45, कितना है, 31.5, प्लस 50, multiply, 0.2, I think, 25 आ चीए, इस वर 10 आ चीए, बच्चेक कर लिया जाए, अधरवाइस, confusion ना रहे कोई, क्लियर्टी मिलना चीए, 10, चलिए, सब को plus कर लेते हैं, plus 31.5, 31.5, 31.5, plus 26.25, 26.25, final answer, 67.75, चलिए, इसको जड़ा हाइलाइट करो आप, लास्ट आपको देखना है, 0.0.35, multiply, तो 0, 0 से multiply, 0, 70, multiply, 0.2, तो 72, 14, I think, 14 आना चीए, कर लेना, ये आपका final answer, 14 आएगा, अब ये तीन में से आपको decision देना है, भई, best course of action आपके पास क्या दिखा है, तो देहान देखना, E, O, L की बात हो रही है, भई, loss की बात करते हैं, तो ये हमेशा minimize का selection करते हैं, तो देखो ना, हमेशा, हमेशा इस concept में minimize की बात होगी, तो तीनों में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 25.75, 67.75, 14, तो सबसे छोटा नंबर दिख रहा है, 14, 14, it means, it means, final answer, भाई, लिख दो answer, the best course of action, the best course of action, A, 3, with, त्यान रखना है, ये चीज़ हाइलाइट करना जरूर ही है, क्योंकि ये minimize की बात करते हैं, with minimize value, कितना आया आपका 14, लिख देना, under, या फिर according, to, E, O, L, criterion, देखो, सम की लेंथ, अगर में बात करूँ, जादा लग रही हैं, लेकिन concept simple है, दो चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, सर, E, O, L concept में हमेशा regret table प्रिपेर करना, और जब भी regret table प्रिपेर करते हैं, तो हमेशा state of nature को target किया जाता है, या दिला दो जरा सा, अगर बच्चों को थोड़ा सा भी ध्यान में होगा, Kelsey की requirement खतम होगे, side करो जरा, पहले हम बात करते हैं सर, हमेशा S1, state of nature को target किया जाता है, minimum लेना या फिर maximum, यह decide करता है question, यह एक ही sum आपके topic में दिया, जहां minimum word हुआ है, तो ध्यान रखना यहां पर, यह बहुत important यह concept है, जो यह minimize की बात करता है, पाकिसम में अभी maximum ही आने वाला है, तो minimum select किया, और यह जो minimum value आपने select किया, सब state of nature से, minus किया, आपको मिला regret table, यह जो value मिली, उस ही के help से, अमने regret table बाना है, बाद में A1, course of action से, जो value आपके मिली, तो उसका multiply किया probability से, और जो minimize आया, EOL में उसका selection हुआ, I hope for एक बच्चे को समझा, मैंने क्या line बोली है, और especially उन्हें बच्चे को 100% समझाओगा, जिन्होंने starting lecture 1 से, मेरी स्रीज को वालो किया है, clear है, I hope for एक बच्चे का concept clear है, फिर भी किसी बच्चे को थोड़ा सा पी doubt confusion है, जैसा feel हो रहा है, लग रहा है कि doubt confusion है, तो अगली class देखो ना, उसके बाद concept decide करना, clear एक नहीं तो चलिए, वीडियो थोड़ी से भी helpful लग रही है, तो वीडियो को like कर देना, अच्छे च्छे comment add करो, और इस वीडियो का link ना, जितने भी आपके friend circle है, चाहिए B.com की class हो, B.A.F, B.P.I, B.M.S, B.F.M, B.A.F को side कर दो, बाकि जितने भी आपके class है, सब को ये topic है, तो उन बच्चे को भी इस वीडियो से help मिलना चाहिए, तो छोटे से demand आपके लिए है, तो चैनल का link जादा से जादा share करो, आपके friend circle को only commerce section, commerce के जो भी बच्चे उनको share करो, ताकि उनको इससे benefits मिले, और चैनल बे थोड़े से अच्छे commerce के बच्चे connect होते रहे, तो चलिए, मिलेंगे next class में जा पर हम लोग बात करने वाले हैं, EOL के अगले class के बारे में, तब तक के लिए thank you, so much,